Back to the channel students, फिर से स्वागत है आपका YouTube channel N H Rehman में। लो जी, एक और प्रॉब्लम आ गई आज के आज ही। तो ये लगभग 3 marks का क्वेश्चन आएगा आपका। और जिन स्टूडेंट्स ने लीनियर इक्वेशन अच्छे से समझा है, एल्जेब्रिक आइडेंटिटीज़ अच्छे से समझा है, फैक्टराइजेशन अच्छे से समझा है, तो उनको फैक्टराइजेशन मिडल स्प्लिटिंग टर्म, ठीक है, वो अगर अच्छे से आप लोगों ने समझा है तो आप ये क्वेश्चन बड़े इजीली कर लोगे। तो हमें क्या करना है, solve for x, यानी सिर्फ x की value निकालनी है और कुछ नहीं करना। ऐसा कुछ आप, अ, सिक्स्थ सेवेंथ एट्थ क्लास तक के करते हुए आए हो, लेकिन ये थोड़ा सा हाई लेवल वाला मामला है, मतलब है नहीं इतना। देखो तो भाई साहब, अ, हमें क्या करना है, इसको देखो सीधा सीधा सॉल्व करना है। तो हम जैसे मेरे पास one upon x minus two plus two upon x minus one equals to, अब इसको हम आगे करते हैं, कैसे करेंगे देखिए, ये जो नीचे के डिजिट्स हैं इनका हमें एलसीएम लेना होगा। आप कहोगे सर हम एलसीएम लेंगे, देखो कैसे लेंगे सर, ये तो नंबर ही नहीं पता कि ये कैसे इसका एलसीएम ले लेंगे। तो, अ, जब इस तरह से टर्म में आपके पास डिजिट्स ये इस तरह से डिनोमिनेटर में दो टर्म्स इस तरह से गिवन हो तो आपको क्या करना होता है, सीधा सीधा मल्टीप्लाई होना करना पड़ता है, क्रॉस मल्टीप्लाई, और नीचे इनकी मल्टीप्लाई हो जाती है। तो देखो x माइनस टू से x माइनस वन, ये इनका एलसीएम आ जाएगा ऐसे। अब देखो यहाँ पर 2 की मल्टीप्लाई हमें x माइनस टू से करनी है और यहाँ 1 की मल्टीप्लाई x माइनस वन से करनी है। तो हम 2 की मल्टीप्लाई तो x माइनस टू से करेंगे और यहाँ 1 की मल्टीप्लाई x माइनस वन से करेंगे। तो अब आगे करते हैं, x माइनस वन प्लस देखो two x plus two two ज़ा फोर। अब आप कहोगे कि सर ये तो न्यूमरेटर की बात रही, यहाँ सिक्स अपॉन एक्स लिख देता हूँ। आप बोलोगे सर डिनोमिनेटर में क्या करना है, देखो भाई यहाँ x माइनस टू और x माइनस वन। अब देखो ये कुछ कुछ आपको एल्जेब्रिक आइडेंटिटी जैसा नहीं लग रहा, ए माइनस बी नहीं सॉरी x माइनस बी और x माइनस ए, कुछ x माइनस ए और x माइनस बी कुछ इस तरह का याद नहीं आ रहा। देखो एल्जेब्रिक आइडेंटिटी है x plus A plus x plus B equals to x square plus A plus B, bracket के बाहर x प्लस ए बी। ये एल्जेब्रिक आइडेंटिटी थी जो आपने एट में शायद पढ़ी होगी, नाइन्थ में तो पक्का पढ़ी होगी एन सी ई आर टी के अंदर। तो देखो यही आइडेंटिटी लगा रहा हूँ मैं। तो वहाँ क्या था, x का स्क्वायर, तो यहाँ पे भी हम x का स्क्वायर लगा देते हैं, प्लस ए बी, तो माइनस टू और माइनस वन और फिर यहाँ एक्स और फिर क्या आता है प्लस ए बी, ठीक है। ये ब्रैकेट से ज़रा ही बाहर हो गया डिनोमिनेटर से, तो मैं तो समझाने के लिए कर रहा हूँ, ये थोड़ा हो गया, आप ज़रा इन चीज़ों का ध्यान रखना। तो यहाँ x प्लस टू एक्स ये हो गया थ्री एक्स, ठीक है, और यहाँ माइनस से माइनस प्लस हो जाएगा, ये भी माइनस फाइव हो गया। नीचे आते हैं डिनोमिनेटर में, x square minus minus plus होता है, ये माइनस थ्री और एक्स क्योंकि ये बाहर था ब्रैकेट के, और ये टू वन ज़ा टू और ये प्लस का टू होगा भैया, सिक्स अपॉन एक्स। अब भी हम आगे क्या करेंगे, क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे, एक्स की यहाँ और इसकी यहाँ। तो थ्री एक्स माइनस फाइव से तो मल्टीप्लाई हम एक्स से कर देते हैं और सिक्स की multiply x square minus three x plus two से कर देते हैं। तो यहाँ पे मल्टीप्लाई किया, यहाँ तो आया थ्री एक्स का स्क्वायर माइनस फाइव एक्स। अब यहाँ पे जिस तरह से डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी की तरह से करते हैं, देखो सिक्स एक्स का स्क्वायर, सिक्स थ्री ज़ा एटीन और six into two, six to ज़ा ट्वेल्व, तो ये आ गया ट्वेल्व एक्स, ठीक है, ट्वेल्व आ गया खाली। अब जो जिससे मिलता है मैचअप करता है उससे, देखो ये प्लस का है ना, उधर आके माइनस का हो जाएगा, और ये सिक्स एक्स का स्क्वायर, क्योंकि दोनों के ऊपर एक्स का स्क्वायर है तो ये थ्री एक्स का स्क्वायर, और ये माइनस एटीन एक्स, और इधर ये प्लस का फाइव एक्स हो गया, और इधर ये ट्वेल्व एक्स, ट्वेल्व बच खाली, सॉरी ट्वेल्व, और यहाँ क्या बचा बस ज़ीरो। अब आगे करते हैं भाई, अब इन दोनों को मैं माइनस करूँगा, क्या आएगा थ्री एक्स का स्क्वायर, प्लस माइनस माइनस होता है तो यहाँ थर्टीन एक्स आ गया और ये आ गया ट्वेल्व। चलिए आगे करते हैं। अब देखो ध्यान से भाई, अब मुझे x की value निकालनी थी, क्वेश्चन में क्या था, मुझे x की value निकालनी थी, लेकिन मैंने ये, ये तो कोई मेरी फैक्टराइजेशन टर्म आ गई, ये, ये कोई टर्म आ गई मेरी पूरी की पूरी, तो मैं अब यहाँ x की value कैसे निकाल लूँगा, मुझे लगाना पड़ेगा मिडल स्प्लिटिंग टर्म वाला फॉर्मूला, जो फैक्टराइजेशन भी आपने एट क्लास में पढ़ा होगा। तो थ्री की अगर मैं मल्टीप्लाई ट्वेल्व से करूँगा तो वो थर्टी सिक्स आएगा, और थर्टी सिक्स का अगर हम प्राइम फैक्टराइजेशन करेंगे तो थर्टी सिक्स का प्राइम फैक्टराइजेशन मैंने पहले से कर रखा है, ये रहा आपके सामने।
तो यहाँ पे मुझे फैक्टर्स मिल गए हैं थ्री थ्री टू टू करके, ठीक है। ये थ्री वन ज़ा थ्री, थ्री टू ज़ा सिक्स, थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व, इस तरह से। याद होगा आपको, पहले लास्ट वाले से पहले वाला नंबर मल्टीप्लाई करते हैं, फिर वो आएगा जो भी नंबर आएगा। जैसे यहाँ थ्री की मल्टीप्लाई हम ट्वेल्व से करेंगे तो वो थर्टी सिक्स आएगा, और थर्टी सिक्स का फिर मैं प्राइम फैक्टराइजेशन करूँगा जिसके फैक्टर्स आएंगे। तो यहाँ पे थ्री इंटू थ्री नाइन होता है और टू टू ज़ा फोर होता है। देखो बनाना मुझे क्या है, मुझे बनाना है बीच वाला नंबर जो कि है थर्टीन। और आप ये देखो अगर मैं नाइन और फोर को प्लस करूँगा तो वो थर्टीन ही तो आएगा भाई, नाइन प्लस फोर करूँगा तो वो थर्टीन ही आएगा। और ये नाइन कहाँ से है, थ्री थ्री ज़ा नाइन, और फोर कहाँ से है, टू टू ज़ा फोर। ठीक, याद आया ना कुछ कुछ, एट क्लास में आपने पढ़ा होगा, नहीं पढ़ा तो हमारी वीडियो बनी हुई है फैक्टराइजेशन के ऊपर, आप देख सकते हो। Zero equals to three x का स्क्वायर माइनस, अच्छा मेरा एक तो नाइन आया और एक आया, एक तो मेरा नाइन आया और एक आया फोर, तो यहाँ nine x minus four x plus twelve. यहाँ पे कॉमन लेना है मुझे, तो यहाँ पे मैं थ्री और एक्स कॉमन ले लेता हूँ, तो यहाँ आ गया एक्स माइनस थ्री, और यहाँ पे भी फोर कॉमन ले लेता हूँ, फोर एक्स माइनस थ्री। तो एक तो यहाँ पे एक्स माइनस थ्री कॉमन ले लेंगे पूरा का पूरा एक्स माइनस थ्री, और ये बच गया थ्री एक्स माइनस फोर। तो एक तो एक्स की value, तो एक तो एक्स की value, क्योंकि एक तो value मेरी आई है एक्स माइनस थ्री और एक value आई है two sorry three x minus four, और ये क्योंकि ज़ीरो के इक्वल है, तो या तो ये है या ये है, इन दोनों में से एक उठा लेते हैं। अगर मैं x माइनस थ्री रखूं तो x की value मेरी थ्री आ जाएगी, और अगर मैं थ्री एक्स माइनस फोर रखूं तो यहाँ three x equals to four, x की value फोर अपॉन थ्री आ जाएगी। तो देखा आपने कितने इजी क्वेश्चंस हैं, और इसको नोट कर लीजिए, चाहे तो वीडियो को प्रीवियस पीछे करके नोट कर लीजिए, ठीक है। ये सिर्फ समझाने का था और ये मेन वर्क था यहाँ से। आखिरी रिक्वेस्ट ये है कि भाई S U B S C R I B E, अरे गलत स्पेलिंग हो गई, हाँ जो भी है कर दो यार, जो भी है समझ तो गए होंगे ना, इशारा काफ़ी है, समझदार हो इशारा काफ़ी है।